हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पालतू जानवरों पर संस्कृत भाषा में निबंध देखने जा रहे हैं, या जिसे हम पेट एनिमल भी बोलते हैं। संस्कृत भाषा में इन्हें, इन सबको पेट एनिमल हो या पालतू जानवर, इन सबको गृहस्थ पशु कहा जाता है। हालांकि इन तीनों वर्ड का मीनिंग सेम है, बस लैंग्वेज का फ़र्क है। ये हिंदी में कहा जाता है, ये इंग्लिश में कहा जाता, ये संस्कृत में कहा जाता है और ये इंग्लिश में कहा जाता है। तो ये सब हमें नहीं जानना है, हमें गृहस्थ पशु पर संस्कृत भाषा में निबंध देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गृहस्थ पशुओं पर संस्कृत भाषा में निबंध। Let's start essay on pet animal in Sanskrit language. वयम ये पशवा स्थायितुं शक्नुम ते पालतू जीविनम इति उच्यते। जिसको हम अपने घर में पाल सकते हैं, रख सकते हैं, वो सब क्या कहलाते हैं? पालतू पालतू जीविन, यानी जो घर में रहने वाले पशु, पालतू पशु। अब इसमें जैसे गाय आ जाएगी। अब आप बोलोगे हमारे घर में तो, तो शहर में नहीं पाला जाता। पहले के टाइम में हर एक घर में दस दस गाय कम से कम होती थी, गरीब नहीं थे लोग। वृषभ, महिष, अश्वः, बकः, उष्ट्रः, मेषः, स्वः आदि पालतू पशु अस्ति। अब चाहे वो घोड़ा हो, चाहे ऊँट हो, चाहे मूषक हो, चाहे बतख हो, बक हो, चाहे बैल हो, ये सब पहले के टाइम में पालतू पशु हुआ करते थे। मम प्रिय पशु कुक्कुरः अस्ति। अब एक लड़का है, वो आता है, बोलता है मेरा प्रिय पशु कुत्ता है। कुक्कुरः कुक्कुरः इति उच्यते। अभी जो कुत्ता है वो को भौं भौं करता है, उसकी साउंड भी बता दिया गया। वृषाणाम उपयोगः कृषि कार्यार्थं शकटकर्षणार्थं च भवति। अभी जो वृषभ होता है उसका उपयोग कृषि कार्य के लिए और शकट कार्य के लिए किया जाता है। अश्वस्य उपयोगः स्वकार्यं भवति। अश्व का उपयोग बहुत सारे सवारियां यानी सवारी करने के लिए किया जाता है। स्व गृहस्य रक्षणं करोति। जो कुत्ता होता है वो घर की रक्षा करता है। यहाँ पे कहने का ये मतलब है। उष्ट्र मारुभूमि पशुवनस्य परिवार परिवहनस्य उपयोगी साधनमस्ति। अब देखिए जो ऊँट होता है वो मारुस्थल यानी डेजर्ट या रेगिस्तान या मरी हुई भूमि होती है, इसलिए इसे संस्कृत भाषा में मरुस्थल कहा जाता है या मरुभूमि कहा जाता है। ये परिवहन के लिए बहुत ही अच्छा साधन है। अतएव उष्ट्र मारुभूमि पोतम इति उच्यते, इसलिए उसे मारु मारुभूमि यानी डेजर्ट का पोत कहा जाता है। एते पालतू जीविनः अस्माकं सच्चा मित्र अस्ति। सच कहूँ तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो पालतू जीव होते वो हमारे सच्चे मित्र होते हैं। So at last, thanks for watching the video. Please share the video as much as possible with your friends and classmates.